हेलो एवरीवन, आप सबका अपने यूट्यूब चैनल NCERT Gurukul 2020 में स्वागत है। टेंथ क्लास का हमने थर्ड चैप्टर स्टार्ट किया है आज। इससे पहले हमने एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया है ह्यूमन सिस्टम। अगर आपने उसकी वीडियो नहीं देखे हैं तो आई बटन पे जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने उनका लिंक दिया है, आप वहाँ से भी उन वीडियोस को देख सकते हैं। गाइज़, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, और अगर आपको ये लगे कि इस वीडियो का बेनिफिट और बच्चों को भी मिलना चाहिए तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको शेयर करना। और अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए आने वाले वीडियोस का सबसे पहले तो बेल आइकन को ज़रूर दबाना सब्सक्राइब करके, ठीक है। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं GENETICS. तो GENETICS को पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए आखिर GENETICS होती क्या है। तो सबसे पहले हम देखेंगे GENETICS की डेफिनेशन, उसके बाद हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो GENETICS की जो डेफिनेशन है वो क्या होती है कि GENETICS जो होती है वो क्या है, एक ब्रांच है बायोलॉजी की, जिसके अंदर क्या किया जाता है, जो जीन होते हैं, जेनेटिक VARIATION होती हैं और जो हेरिडिटी होती है उनके बारे में स्टडी की जाती है। तो क्या होगा, genetic is a branch of biology concern with the study of gene, genetic variation and heredity in the organism. अब इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कि जो GENETICS होता है उसके अंदर क्या किया जाता है। GENETICS एक ब्रांच है बायोलॉजी की जिसके अंदर जीन, जेनेटिक VARIATION और हेरिडिटी इन ऑर्गेनिज्म, जो ऑर्गेनिज्म के अंदर हेरिडिटी पाई जाती है उसके बारे में इसमें स्टडी की जाती है, ठीक है। तो ये जो जेनेटिक वर्ड था इसको सबसे पहले यूज़ करने वाले कौन थे, बेटसन थे। इन्होंने 1905 में इसको क्या किया था, सबसे पहले यूज़ किया था, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, इसी पे पूरा चैप्टर बेस है हमारा, और इससे रिलेटेड बहुत सारे एमसीक्यूज जो होते हैं कंपटीशन एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। क्या है फादर ऑफ GENETICS किसे कहा जाता है? फादर ऑफ GENETICS कहा जाता है ग्रेगर जोहान मेंडल जो थे उनको फादर ऑफ GENETICS के नाम से जाना जाता है। और इनका जीवन काल कब तक का रहा, इनकी लाइफ कब तक की रही, 1822 से लेकर 1884 तक इनकी लाइफ रही है। इसके बाद सब देखते हैं कि सबसे पहले इनके जन्म के बारे में जानते हैं। इनका जन्म जो है 22 जुलाई एटी, 1822 को कहाँ हुआ था, सिलिसन विलेज जो है वहाँ हुआ था। और ये कहाँ पर है, ऑस्ट्रिया में है, ठीक है। अच्छा, ये जो थे ग्रेगर जोहान मेंडल ये फिलोसॉफी के क्या थे, इनके पास एक फिलोसॉफी की डिग्री भी थी और ये डिग्री इन्होंने कब प्राप्त की थी, 1842 में इन्हें ये डिग्री मिली थी। अब फिलोसॉफी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। पहले क्या होता था, साइंटिस्ट नहीं होते थे, और जो लोग किसी चीज़ को जानने की इच्छा रखते थे कि ये चीज़ कैसे हो रही है, जीवन की उत्पत्ति कैसे हो रही है, उस समय उन लोगों को क्या कहा जाता था, दर्शन शास्त्र कहा जाता था। ठीक है, इसके बाद जब जो ग्रेगर जोहान मेंडल थे उन्हों उनको दर्शन शास्त्र या फिलोसॉफी की जो डिग्री मिल गई 1842 में, इसके बाद वो ब्रून सिटी आए और वहाँ पर एक चर्च में उन्हें पादरी की जॉब मिल गई। या फादर बोलते हैं ना, जो पादरी होता है उसको हिंदी में पादरी बोलते हैं, इंग्लिश में फादर बोलते हैं। तो फादर की जॉब मिल गई वहाँ पर। और ये जॉब इनको कब मिली, 1843 में। अब 1843 में जब इनको जॉब मिली वहाँ पर, तो उस चर्च सारे पी प्लांट लगे हुए थे और उन्होंने, उनकी जिज्ञासा हर चीज़ में थी पहले से ही, तो उन्होंने क्या किया, ये जो पी प्लांट थे उनको लगातार क्या करते रहे, उनके बारे में निरीक्षण करते रहे, उनका परीक्षण करते रहे कि आखिर इस पी प्लांट के अंदर VARIATION क्या आ रहे हैं। वो उस समय जानते नहीं थे कि VARIATION है कि क्या है, बदलाव क्या हो रहा है, कुछ नहीं जानते थे, लेकिन वो सिर्फ उनको देखते थे डेली। इसके बाद उन्होंने क्या किया, देखिए 43 से लेकर 56 तक सिर्फ उन्होंने अवलोकन किया था उसका। उसके बाद 56 से लेकर 1863 तक 7 साल तक लगातार उन्होंने हाइब्रिडाइजेशन पर उन्होंने क्या किया था, शोध किए थे, खोज की थी, डिस्कवरी की थी। अब हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है? हाइब्रिडाइजेशन का मतलब होता है संकरण। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, संकरण। अब संकरण क्या होता है वो बताती हूँ आपको। जैसे दो पेरेंट्स हैं, ठीक है, एक मैं आपको एनिमल का एग्जाम्पल बता रही हूँ, डॉली भेड़ जो बनी थी उसके बारे में बता रही हूँ। एक भेड़ है, एक शिप है जिसके हेयर बहुत स्मूथ है बट लॉन्ग नहीं है और ज़्यादा नहीं है, ठीक है, मतलब क्वांटिटी ज़्यादा नहीं है, बस इसके हेयर क्या है, सॉफ्ट है। एक शिप है जिसके लॉन्ग हेयर है और क्या है, लार्ज मात्रा में है, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कि ऐसी भेड़ हो जिसके अंदर बाल भी बहुत ज़्यादा हो, जिसके आ, लंबे बाल भी हों और साथ में क्या हो, सॉफ्ट भी हो। तो क्या हुआ, साइंटिस्टों ने इन, इनका संकरण करवा दिया, इनके आ, जो जेनेटिक कैरेक्टर थे उनको आपस में मिक्स किया और करने के बाद जो नई शिप बनी उसका नाम इन्होंने क्या रखा, सबसे पहले जो हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू जो भेड़ बनी थी उसको का उसका नाम रखा गया था डॉली, ठीक है। तो ये जो डॉली भेड़ थी इसके अंदर ये दोनों कैरेक्टर, पेरेंट जो मदर, ये फादर था और ये मदर थी, दोनों के कैरेक्टर इसके अंदर क्या थे, प्रेजेंट थे। इसी को हम क्या बोलते हैं, हाइब्रिडाइजेशन।
इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, जो ये इन्होंने हाइब्रिडाइजेशन पे जो प्रैक्टिकल किए थे या फिर जो शोध किए थे इन्होंने, इसको सबसे पहले इन्होंने क्या किया था, अपना जो शोध पत्र। अब शोध पत्र क्या होता है, जैसे डिस्कवरी लेटर जिसको हम बोलते हैं, जैसे जैसे ये प्रैक्टिकल करते गए तो इन्होंने क्या किया, एक कच्चा सा पेपर था, पेपर के ऊपर ये क्या करते थे, उसके उसके ऊपर वो सारी चीज़ें नोट करते थे कि आखिर ये कैसे हुआ, ये कब हुआ, ये कैसे हुआ, ये क्यों हुआ, ठीक है, वो चीज़ें वो नोट करते चले गए। और इन्होंने क्या किया, एक समय ऐसा आया जो Brunn society of natural history थी उसके सामने अपना डिस्कवरी का जो लेटर था वो उनके सामने रखा उन्होंने। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, जो मेंडल थे उन्होंने जो प्रैक्टिकल किए थे और उन्होंने जो अपना डिस्कवरी लेटर ब्रून सोसाइटी के सामने रखा था, उसको एक साल के बाद ब्रून सोसाइटी ने क्या किया, पब्लिश किया और किसके नाम से किया, एक्सपेरिमेंट ऑन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन के नाम से इसको क्या कर दिया, अपनी मैगजीन के अंदर प्रकाशित कर दिया। इसके बाद जो मेंडल ने बहुत सारे शोध किए थे मटर के पौधे के ऊपर, उसके आधार पर उन्होंने क्या किया था, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस बनाया। इस लॉ ऑफ इनहेरिटेंस को मेंडलिज्म के नाम से जाना जाता है क्योंकि मेंडल ने इसको डिस्कवर किया था। इसके बाद देखते हैं कि आखिर मेंडल ही क्यों था जो इस डिस्कवरी में या फिर इस शोध में सक्सेस हुआ था। बाकी और भी साइंटिस्ट बहुत सारे थे जिन्होंने क्या किया था, आ, इस तरीके की खोज करते रहते थे, लेकिन सिर्फ मेंडल के सक्सेस होने का कारण क्यों क्या था वो देखेंगे हम। तो सबसे पहला कारण क्या था, study one character at one time. यानी इन्होंने जब किसी पौधे के बारे में पढ़ना स्टार्ट किया या जानने की जानना स्टार्ट किया, तब सिर्फ एक ही कैरेक्टर को वो लेकर चले थे एक समय में, ठीक है। ऐसे नहीं है कि जैसे आगे आएगा इसमें कि हम मेंडल ने सेवन कैरेक्टर चूज़ किए थे, उनमें से एक कैरेक्टर लेकर वो एक टाइम में स्टडी कर रहे थे। Statistical record and carefully analysed, यानी वो क्या कर रहे थे, जितना वो शोध कर रहे थे, जितना वो देख पा रहे थे, तुरंत की तुरंत उतना वो क्या कर रहे थे, अपने रिकॉर्ड में लिख रहे थे, यानी एक सुव्यवस्थित रिकॉर्ड उन्होंने बना रखा था, ठीक है। फिर इसके बाद आएगा मटेरियल सेलेक्ट केयरफुली। इन्होंने जो मटेरियल सेलेक्ट किया था वो बहुत ही सावधानी पूर्वक सेलेक्ट किया था। आखिर मेंडल ने पी प्लांट को ही क्यों चुना वो देख लेते हैं। जो पी प्लांट है उसके अंदर कुछ खासियत होती है, कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टर होते हैं, वो देख लेते हैं कौन कौन से होते हैं। जो पी प्लांट होता है वो एनुअल प्लांट होता है। अब एनुअल और बाइन बाइनुअल प्लांट आप लोगों ने पढ़े हैं बहुत छोटी क्लासेस में। एक वर्षीय पौधा है ये और इसकी बहुत सारी जो जनरेशन होती हैं वो कम समय में आपको मिल जाती है, यानी Many generation in a short duration, come period में आपको क्या मिल जाती है, बहुत सारी इसकी जनरेशन मिल सकती हैं। ये बाइसेक्सुअल फ्लावर होता है और इसमें सेल्फ पॉलिनेशन भी होता है और आर्टिफिशियल क्रॉस पॉलिनेशन भी इसमें करवाया जा सकता है। अब आपको थोड़ा सा बता देती हूँ बाइसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल क्या होता है। ऐसा फ्लावर जिसके अंदर मेल और फीमेल गैमेट दोनों प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब मेल और फीमेल गैमेट क्या होते हैं फ्लावर पौधों के अंदर क्या होता है, एक तो होता है स्टेमेन, स्टेमेन मेल गैमेट होता है, और जो पिस्टिल होती है वो क्या होती है, फीमेल गैमेट होती है। तो जिस पौधे के अंदर स्टेमेन और पिस्टिल दोनों प्रेजेंट होते हैं वो तो होता है बाइसेक्सुअल फ्लावर, और जिसके अंदर एक में स्टेमेन प्रेजेंट होगा एक में पिस्टिल प्रेजेंट होगी वो होगा हमारा क्या, यूनिसेक्सुअल फ्लावर, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि जो मेंडल थे उनके सक्सेस होने का कारण क्या था। सबसे पहला, उन्होंने एक समय में एक कैरेक्टर को चूज़ किया, ठीक है। दूसरा, उन्होंने रिकॉर्ड रखा अपना बनाकर। तीसरा, उन्होंने जिस भी मटेरियल को सेलेक्ट किया था उसको बहुत ध्यान से सेलेक्ट किया था, केयरफुली सेलेक्ट किया था। अब जो पी प्लांट था उसको सेलेक्ट करने के रीज़न क्या थे, तीन रीज़न थे। पहला तो क्या था, वो एनुअल प्लांट है, एनुअल प्लांट है इसलिए क्या है, उसकी कम समय में बहुत सारी जनरेशन उनको मिल गई थी। दूसरा पॉइंट क्या आ गया हमारा, जो बाइसेक्सुअल फ्लावर है, बाइसेक्सुअल हमने क्या देखा, इसमें स्टेमन और पिस्टिल, पिस्टिल दोनों प्रेजेंट होते हैं, और यूनिसेक्सुअल में क्या होता है, स्टेमन और पिस्टिल दोनों में से सिर्फ एक प्रेजेंट होता है। तो बाइसेक्सुअल फ्लावर होने के कारण इसके अंदर सेल्फ पॉलिनेशन हो सकता है। गाइज यूनिसेक्सुअल फ्लावर जो होते हैं उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ क्रॉस पॉलिनेशन होता है, ठीक है। आर्टिफिशियल क्रॉस पॉलिनेशन भी इसमें करवाया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोगों ने देख लिया है। इसके बाद देखते हैं मेंडल ने जो सेवन कैरेक्टर चूज़ किए थे पी प्लांट के, वो कौन-कौन से थे। सबसे पहले थोड़ा सा आपको हिंट के तौर पे याद करवा दूं कि जो सीड थे, कौन-कौन सी चीज़ों को लिया था, सीड को लिया था, पॉड को लिया था और फ्लावर को लिया था, और जो प्लांट की हाइट थी उसको लिया था, ठीक है। अब इसके दो कैरेक्टर लिए सीड के, पॉड के दो कैरेक्टर लिए, फ्लावर के दो कैरेक्टर लिए और हाइट के एक कैरेक्टर लिया, हो गए सेवन कैरेक्टर। क्योंकि कई बार क्या होता है बच्चों को याद करने में बहुत दिक्कत होती है, इसलिए आप इस, इस तरीके से इसको याद रख सकते हो, ठीक है। इसके बाद देखते हैं कि कौन-कौन से कैरेक्टर थे। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि सीड के दो कैरेक्टर लिए थे उन्होंने, तो सीड के कौन-कौन से दो कैरेक्टर लिए थे, एक तो लिया था इन्होंने शेप और एक लिया था कलर। सीड की शेप कैसी थी और सीड का कलर कैसा था। तो इन्होंने जो पी प्लांट, जिस पी प्लांट पे प्रैक्टिकल कर रहे थे, अब शोध कर रहे थे, उन्होंने देखा कि जो शेप ऑफ सीड था वो कैसे कैसे थे। एक तो राउंड था और एक था व्रिंकल। राउंडेड यानी पूरा गोल, इस तरीके से, ठीक है, और व्रिंकल का मतलब इस तरीके से झुर्रीदार बीज, ठीक है। इसके बाद कलर ऑफ सीड देखा उन्होंने, एक था येलो कलर का सीड और एक था ग्रीन कलर का सीड, ठीक है। इसके बाद इन्होंने क्या देखा, कलर ऑफ फ्लावर और position of flower. Colour of flower में इन्होंने क्या देखा, कलर एक का वॉयलेट कलर था, ठीक है, और एक का कैसा था, वाइट कलर था। इसके बाद इन्होंने पोजीशन ऑफ फ्लावर देखी, एक की पोजीशन एक्सिल थी और एक की थी टर्मिनल। इसके बाद इन्होंने क्या देखा, शेप ऑफ पोड, यानी जो फली थी उसकी, आ, जो शेप थी वो कैसी थी, तो एक तो शेप थी कैसी, इन्फ्लेटेड यानी फूली हुई थी, और एक की कैसी थी, कॉन्ट्रेस्टिक थी, यानी जैसे आपने देखा होगा कई बार आप बाजार से मटर लेके आते हो तो कुछ होते हैं बहुत ज़्यादा शाइनी होते हैं, ग्रीन होते हैं और अच्छी फूली हुई फलियाँ होती हैं, तो वो होती हैं इन्फ्लेटेड, और एक होती है जो थोड़ी आपको ऐसा लगता है जैसे भूसी हुई हैं ये फलियाँ, तो वो होती हैं कॉन्ट्रास्टिक, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा कलर ऑफ पोड। अब जो कलर ऑफ पोड होता है वो उसमें इन्होंने कौन-कौन से कलर लिए थे, ग्रीन कलर लिया था और येलो कलर लिया था। इसके बाद इन्होंने जो प्लांट की हाइट ली थी वो क्या ली थी, टॉल और ड्वार्फ ली थी, लंबी और बौनी ली थी, ठीक है। और इसका चार्ट आप लोग साइड में भी देख सकते हैं कि कौन-कौन से कैरेक्टर हैं जो मेंडल ने चूज़ किए थे। इससे स-, इसकी सहायता से आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। ह्यूगो डोवेरिस, कार्ल कोरेसन और एरिक वॉन सेरमेक ने क्या किया था, जो, आ, मेंडल ने डिस्कवरी की थी उसको दोबारा से इन्होंने खोजा था, रीडिस्कवरी इन्होंने की थी। और उसी के बाद जो मेंडल ने जो खोजें की थी, मेंडल ने जब शुरुआत की थी अपनी खोज की या फिर जब उसने ये चीज़ें खोजना शुरू किया था, उस समय उन, उनकी खोजों पर किसी ने ध्यान नहीं दिया, सबने हल्के में लिया। लेकिन जब उनकी मृत्यु हो गई थी 1884 में, उसके बाद भी साइंटिस्ट जो आगे आने वाले जो दर्शन शास्त्री थे उनको हमने, हमने क्या कहना स्टार्ट कर दिया था, साइंटिस्ट। इन साइंटिस्टों ने क्या किया, जो मेंडल ने प्रैक्टिकल किए थे सेम वैसे ही प्रैक्टिकल करके इन्होंने देखे और जो उनको रिजल्ट मिले थे एज it is result उनको आज भी मिल रहे थे, तब जाके उनको क्या किया गया था, इनकी जो प्रैक्टिकल थे उनको मान्यता दे दी गई थी और इसी के आधार पर मेंडलिज्म उनका नाम पड़ा था, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे जो हमारी, अ, जेनेटिक टर्मिनोलॉजी है उसके बारे में हम देखेंगे। बहुत सारी डेफिनेशन है जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। अगर आपको ये डेफिनेशन पता होंगी तो आपको ये पूरा चैप्टर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा।
इसके बाद हम देखते हैं GENETICS टर्मिनोलॉजी। GENETICS टर्मिनोलॉजी में सबसे पहले हम डेफिनेशन देखते हैं जीन की, कि आखिर जीन होता क्या है। जीन एक ऐसा फैक्टर है, ऐसा कारक है जो क्या करता है, जो कैरेक्टर होते हैं जनरेशन टू जनरेशन जो जाते हैं उनको कंट्रोल करने का काम किसका होता है, जीन का होता है। और मेंडल ने जीन की जगह पे फैक्टर का नाम यूज़ किया था, बार बार ये फैक्टर नाम यूज़ कर रहे थे। आगे जाकर एक साइंटिस्ट आए जोहानसन, जिन्होंने क्या किया, इसे क्या नाम दे दिया, जीन। तो जीन की डेफिनेशन क्या होगी, कंट्रोल्स अ कैरेक्टर, यानी जो कैरेक्टर होते हैं हमारे अंदर उनको कंट्रोल करने का काम कौन करता है, जीन। इसके बाद आता है एलिल। एलिल क्या होते हैं, अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन, यानी जो जीन होते हैं उनकी अल्टरनेटिव फॉर्म होती है ये, और ये क्या करते हैं, कंट्रोल एनी वन कैरेक्टर, किसी एक कैरेक्टर को ही ये कंट्रोल करते हैं। जैसे <clears throat> हमने देखे थे कि मेंडल ने कितने कैरेक्टर चूज़ किए थे, सेवन कैरेक्टर चूज़ किए थे। जो पॉड, जो पी प्लांट था उसके सेवन कैरेक्टर चूज़ किए थे, और हर कैरेक्टर में उसने क्या किए थे, दो तरीके के उसने वो लिए थे, एक था डोमिनेंट और एक था रेसेसिव। ठीक है, तो डोमिनेंट को एक एलील कर, कंट्रोल करेगा, रिसेसिव को एक एलील कंट्रोल करेगा। I think समझ में आया होगा एलील क्या होता है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं होमोजाइगस। होमोजाइगस और हेट्रोजाइगस बहुत बार आपके इसमें आने वाला है इस चैप्टर में। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आपको ये डेफिनेशन अच्छे से याद हो जाए, आप इसको नोटबुक में भी नोट कर सकते हो। ठीक है, तो जो होमोजाइगस होते हैं वो क्या होते हैं देख लेते हैं। एलील्स ऑफ जीन सिमिलर, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि जो एलील होते हैं वो क्या होते हैं, जैसे डोमिनेंट और रेसेसिव है। ठीक है, इसके अंदर जो डोमिनेंट में टॉल का हम ले लेते हैं, टॉल और ड्वार्फ हमने देखा था, उसमें टॉल के कैरेक्टर अगर दोनों कैपिटल टी है तो वो तो क्या हो गया, होमोजाइगस। लेकिन अगर रेसेसिव में अगर हम देखें तो क्या होगा, एफ वन जनरेशन की बात चल रही है यहाँ पर, ये दोनों का जब क्रॉस हो जाएगा, ये इसके कैरेक्टर हो गए रेसेसिव, अब जब इनका क्रॉस होगा तो ये जो हमें एफ वन जनरेशन मिलेगी तो ये क्या हो गई हमारी हेट्रोजाइगस। ठीक है, ये हो गई हमारी हेट्रोजाइगस। तो देख लेते हैं क्या होते हैं heterozygous. Alleles of gene dissimilar, example capital T और स्मॉल टी, यानी जिसमें आ, जो एलील्स असमान होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, हेट्रोजाइगस, और जिनके अंदर एलील समान होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, होमोजाइगस। इसके बाद आता है फिनोटाइप और एक होता है जीनोटाइप। फिनोटाइप का मतलब देखकर हम किसी चीज़ को जब रिकॉग्नाइज करते हैं उस चीज़ को हम बोलते हैं फिनोटाइप, और जिसको आप जेनेटिकली प्रूव करते हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, जीनोटाइप। तो फिनोटाइप क्या होता है, एक्सटर्नल अपीयरेंस, बाहर से आप देखकर किसी चीज़ को बता पा रहे हो, गैस कर पा रहे हो कि वो चीज़ आखिर क्या है, कैसी है, किस तरीके की दिखती है, तो वो तो हो गई हमारी फिनोटाइप। लेकिन जीनोटाइप क्या हुई, जिसको आप जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू आप आ, बता पा रहे हो कि ये चीज़ ऐसी है, बड़ी है तो वो क्यों बड़ी है, क्योंकि उसके अंदर दोनों कैरेक्टर क्या है, कैपिटल टी कैपिटल टी है, वो प्योर टॉल है। अब प्योर और इम्प्योर जहाँ पर डिफरेंस कर पाते हो वो होता है आपका जीनोटाइप, ठीक है। इसके बाद आता है डोमिनेंट और रेसेसिव कैरेक्टर। ये इससे पहले हमने अब देख लिया था, अब इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। डोमिनेंट और रेसेसिव क्या होता है। डोमिनेंट होते हैं ऐसे कैरेक्टर जो अपने आप को क्या करते हैं, एफ वन जनरेशन में एक्सप्रेस करते हैं। आगे देखेंगे हम एफ वन जनरेशन क्या होती है। इसके बाद जो कैरेक्टर एफ वन जनरेशन में शो नहीं होते हैं उनको हम बोलते हैं रेसेसिव, ठीक है। तो क्या हो गया, डोमिनेंट का मतलब ऐसे कैरेक्टर जो एफ वन जनरेशन में शो होते हैं उनको हम बोलते हैं डोमिनेंट, और जो एफ वन जनरेशन में शो नहीं होते उनको हम बोलते हैं रेसेसिव। इसके बाद आता है मोनोहाइब्रिड क्रॉस। जो मोनोहाइब्रिड क्रॉस जो होता है वो क्या होता है, जिसमें सिंगल कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर यानी सिर्फ और सिर्फ एक कैरेक्टर यूज़ किया जाता है, चाहे वो प्लांट की हाइट से रिलेटेड हो। अगर मैं देखूं कि मुझे अगर मोनोहाइब्रिड क्रॉस करवाना है तो सिर्फ प्लांट की हाइट लूँगी या पॉड का कलर लूँगी या पॉड की शेप लूँगी, सिर्फ एक कैरेक्टर लूँगी, ठीक है। लेकिन अगर मुझे डाई हाइब्रिड क्रॉस करवाना है तो मैं प्लांट की हाइट के साथ मैं फ्लावर का कलर भी ले सकती हूँ, ठीक है, या फिर सीड के दोनों का दोनों कैरेक्टर ले लूँ, कौन कौन से, एक तो शेप हो गया और एक हो गया क्या, कलर, तो ये दोनों चीज़ें ले सकती हूँ मैं। तो ये तो हो गया क्या मेरा di hybrid cross. Mono hybrid cross में क्या होगा, सिर्फ मैं एक कैरेक्टर यूज़ करूँगी। डाई हाइब्रिड में मैं क्या करूँगी, दो कैरेक्टर यूज़ करूँगी। इसके बाद दो क्रॉस और आते हैं, ट्राई हाइब्रिड क्रॉस, जिसमें तीन कैरेक्टर यूज़ किए जाते हैं। जैसे आपने क्या ले लिया, प्लांट की हाइट ले ली, फ्लावर का कलर ले लिया और शेप ऑफ सीड भी ले लिया। तो तीन कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर को साथ में भी किया किया जा सकता है, क्रॉस करवाया जा सकता है। इसके बाद एक और आता है पॉली हाइब्रिड क्रॉस। पॉली हाइब्रिड क्रॉस क्या होता है, जिसके अंदर बहुत सारे कैरेक्टर को एक साथ यूज़ किया जा सकता है। इसके बाद हमारा आता है test cross, back cross and reciprocal cross. इसकी, इसको देखने के लिए हम थोड़ा सा एक आपको क्रॉस करके दिखाती हूँ, जिसे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा टेस्ट क्रॉस बैक क्रॉस क्या होता है। देखिए हमने क्या किया, सबसे पहले एक पेरेंट्स लिए, जैसे प्लांट का हमने कौन सा कैरेक्टर चूज़ किया, हाइट वाला, ठीक है। हाइट वाला कैरेक्टर जब हमने चूज़ किया तो उसमें हमने क्या देखा था, टॉल थे और क्या थे, ड्वार्फ, ठीक है। टॉल के लिए हम क्या सिंबल यूज़ कर रहे हैं, कैपिटल टी कैपिटल टी, और ड्वार्फ के लिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं, स्मॉल टी स्मॉल टी। अब ये कैरेक्टर क्या होंगे, अलग अलग हो जाएंगे, ठीक है। अब ये एक मिलकर क्या हो जाएगा, आपकी एफ वन जनरेशन आ जाएगी। देखिए ये रही एफ वन जनरेशन, ठीक है। यानी जो ये पेरेंट थे इनका जब क्रॉस करवाया गया तो आपको कौन सी जनरेशन मिली, एफ वन जनरेशन मिली, ठीक है। ये क्या है हमारी एफ वन जनरेशन। अब इस एफ वन जनरेशन का अगर मैं क्या करती हूँ, रेसेसिव के साथ, ये क्या है हमारी रेसेसिव कैरेक्टर है और ये हमारा क्या है, डोमिनेंट कलर कैरेक्टर है। इसको दूसरे कलर से लिख देती हूँ ताकि अच्छे से समझ में आए आपको। ये कौन सा है, टॉल वाला हमारा डोमिनेंट कैरेक्टर है और ड्वार्फ वाला हमारा क्या है, रेसेसिव कैरेक्टर। अब मैंने क्या कहा कि F one generation cross with recessive parent, यानी अगर मैं एफ वन जनरेशन मेरे पास कौन सी आई है, ये कौन सी है, कैपिटल टी और स्मॉल टी, ये एफ वन जनरेशन है, एफ वन जनरेशन, ठीक है। अगर इसका क्रॉस मैं किसके साथ करवाती हूँ, रेसेसिव पेरेंट के साथ करवाती हूँ, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, टेस्ट क्रॉस। क्या हो जाएगा, टेस्ट क्रॉस। अब मैं क्या करती हूँ, अगर एफ वन जनरेशन, ये जो एफ वन जनरेशन है इसका क्रॉस इन दोनों में से किसी के साथ भी करवा देती हूँ तो मेरा क्या हो जाएगा, वो बैक, बैक क्रॉस, यानी मैं इसके साथ भी वो क्रॉस करवा सकती हूँ और इसके साथ भी, तो ये क्या हो जाएगा मेरा बैक क्रॉस, ठीक है। क्या हो गया, बैक क्रॉस। लेकिन जो रेसिप्रोकल क्रॉस होता है उसके अंदर क्या होता है, जो हमारे पेरेंट थे उन्हीं के साथ दोबारा उनका क्रॉस करवाया जाता है, यानी यहाँ पर कोई F one F two generation का कोई रोल नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं पेरेंटल जनरेशन। तो पेरेंटल जनरेशन हमारी यहीं पे समझ में आ जाएगा आपको कि हमने क्या लिया है, ये पेरेंट लिए हैं हमने, ठीक है, ये पेरेंट है हमारे, तो ये पेरेंट जो है यही होगी पेरेंटल जनरेशन। इसके बाद एफ वन जनरेशन क्या होती है, ये एफ वन जनरेशन है, ठीक है। अब एफ टू जनरेशन हम निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, अब मैं आपको टेस्ट क्रॉस करके दिखाती हूँ कि आपको पता चल जाए कि आखिर एफ टू जनरेशन कैसे आती है। तो इसको मैंने इसके साथ क्रॉस करवाया, तो मैं क्या करूँगी, कैपिटल टी स्मॉल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी, ये मेरा रेसेसिव हो गया और ये मेरा क्या हो गया, एफ वन जनरेशन। अब इन दोनों का जब मैं क्रॉस करवाती हूँ तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, एक बॉक्स बनाना पड़ेगा, ठीक है, ये देखिए इस तरीके से इसको एक बार इरेज कर देती हूँ मैं, यहाँ साइड में लिख दूँ क्या लिया मैंने, एफ वन जनरेशन में मैंने लिया क्या, कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक है, और यहाँ मैं क्या ले रही हूँ, recessive small T small T, ठीक है। तो यहाँ मैं क्या करूँगी, कैपिटल टी स्मॉल टी लिखूंगी एफ वन जनरेशन, और यहाँ मैं क्या लिख दूँगी, स्मॉल टी स्मॉल टी। अब इसको जब आप क्रॉस करवाओगे, ये टी और ये टी मिलकर क्या बनते हैं, कैपिटल टी स्मॉल टी, ये दोनों टी मिलकर क्या बनते हैं, capital T small T small T, और ये दोनों वापस मिलकर क्या बनते हैं, ये दोनों भी मिलकर क्या बनते हैं, यानी ये तो हो गया क्या, हेट्रोजाइगस, ये भी हेट्रोजाइगस, और ये क्या हो गया होमोजाइगस, और ये भी क्या होगा होमोजाइगस। यानी इसमें क्या आ गया हमारे पास, फिफ्टी परसेंट तो हमारे पास आ गए होमोजाइगस और फिफ्टी परसेंट हमारे क्या आ गए हेट्रोजाइगस, ठीक है, हेट्रोजाइगस। और इसमें आप ये भी बोल सकते हो ये फिफ्टी परसेंट क्या है हमारे टॉल है, और ये क्या है हमारे फिफ्टी परसेंट शॉर्ट है, ड्वार्फ है, ठीक है। ये क्या है, इम्प्योर है और ये प्योर है, ठीक है। तो इसका रेशियो क्या आ जाएगा, वन रेशियो वन, ठीक है। इसका जेनेटिक जो रेशियो होगा वो क्या हो जाएगा, वन रेशियो वन। इसके बाद मोनोहाइब्रिड रेशियो, मोनोहाइब्रिड रेशियो में क्या होगा, यानी हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ एक कैरेक्टर ले रहे हैं, तो ये मोनोहाइब्रिड रेशियो है, ठीक है। डाई हाइब्रिड रेशियो में क्या होगा, जब आप दो कैरेक्टर यूज करते हो उसको हम क्या बोलते हैं, di hybrid ratio. Thank you guys, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना।